इसमें derivative find करना है, वही rule कि आपके पास अगर f of g of x है, तो आप क्या करते हैं, f prime, इसका derivative, पहले function का derivative रेते हैं, फिर inside वाले का derivative multiply करते हैं, तो यह दे कि यह function है, इसका derivative 37 front पे आ गया, और इस power में से एक minus हो गया, यह function के composition का derivative, और फिर साथ हम multiply करते हैं, inside जाएं, इसका derivative, तो derivative आपको लेना आतना है, तो you can calculate that, again, 6 as a coefficient आजाएगा, 6 में से एक minus हो जाएगा, और फिर inside वाले का derivative, अगर आपने इसको दूसरे तरीके से करना है, तो आप इसको कर सकते हैं, हमें u is equal to x cube plus 2x, तो y या f of x, y is equal to f of x, क्या बनेगा, u to the power 37, अभी x का नहीं है, ये u का बन गया, आपके पास y आजाएगा, y is equal to u, हमें dy को with respect to u करना है, तो 37, u to the power 36, du को with respect to x करना है, तो 3x square plus 2 हाजाएगा, इसको फार्मूले में पुट करें, dy by dx is equal to dy by du into du by dx, dy by du हमें पास क्या है, 37, u to the power 36, into du by क्या है, 3x square plus 2, अब u की जगा उसकी value पूट कर रहे, 37, u की जगा उसकी value क्या है, x cube plus 2x to the power 36, 3x square plus 2, which you can see is exactly the same as this one, तो दोनों में से कोई साभी तरीखा आप, यूज कर सकते हैं, इसमें अगें ये function है, तो minus 2 front पे आगा, power में एक minus होगे, तो minus 3, और फिर inside वाले का derivative, इसका derivative again, you can calculate, इसको हम पहले उपर लेके जाते हैं, denominator में, ताके power, ताके function से निकलें और हम easy ले calculate कर सकें, power front पे आजाएगी, power में से एक minus होजाएगा, और inside वाले का derivative ये होगे, ये minus 10 है, नीचे जाएगा, तो positive 10 है, अगें इसको उपर लेके जाएगे, power front पे आखे, 4 के साथ multiply होगे, तो minus 12, और power में से एक minus कर दिया, और फिर ये inside वाले का derivative है, तो साथ multiply कर लेके, power 1 over 2 है, ये आभी जो हमने पहले बात की थे कर आख कर आख स्कोर रूट का कुछ आ जाए, तो 1 over 2 times, वही चीज स्कोर रूट वाली, और फिर जो inside है, उसका derivative है, आख साथ multiply कर लेके, अब स्कोर रूट के अंदर फिर स्कोर रूट है, तो ये भी exactly सेम ही आएगा, 1 over 2 times, वही चीज, फिर derivative लेंगे, inside वाले का, तो ये उसका inside हो, ठीके, इसका derivative लेंगे, तो इसका derivative लेंगे, तो इसका derivative जिरो हाजाएगा, कि इसका derivative again, 2 times square root 3x आएगा, ठीके, अब फिर inside का derivative, inside ही है, इसका derivative क्या होगा, 3. So, 2 into this, that becomes, आपके पास, 3 divided by, ये 2 और ये 2 multiply हो जाएगा, 4 हो जाएगा, 4 plus square root 3x, और 7 multiply करेंगे, ये चीज, square root 3 और square root x स्कार कर मैं, अलग-अलग जिख दो, इस वाले 3 complex है, square root 3, और square root 3, ये 3 is equal to square root 3, square root 3, अगर मैं इसकी जगह पे, square root 3, square root 3 लिक हो, तो ये square root, इसके साथ कट जाएगा, ठीक है, तो आपके पास, ये वाली चीज आ जाएगा, इगर आप simplify ना भी करेंगे, तो I think there should be a problem, सेम ही चीज है, क्यूबिक रूट में है, अब क्यूबिक रूट में पावर फरंट पे आगी, 1 over 3, पावर मैं से एक माइनिस कर दिया, और फिर इनसाइड वाले का derivative, तो top का derivative 0, इसका derivative हमने पहले भी बाता आगा, अब 1 over, इस चीज आ जाएगी, अग इसाथ ही simplification है, अगें, साइन का derivative कोज, 1 over x square, और फिर इनसाइड वाले का derivative, अब अगर आओ के पास नीचे function में, नीचे x source की power में कुछ हो, उसका असान तरीक है यह, कि आप यह पावर फरंट पे लेके हैं, इसका derivative में, with a negative, और इसकी power में एक याड़ कर दें, which is actually coming from what, from here, हम इसको ऊपर लेके जाएंगे, exactly same यह होगा, पावर फरंट पे आजाएगी, पावर में से एक माइनस कर देंगे, that gives you minus 2, extra the power minus 3, अब इसको नीचे लेके जाते हैं, तो minus 2 x power 3, तो यह अगर आप इसको ऐसे देख लें, तो आप सीधा-सीधा यह लिख सकते हैं, और जो कि इसका derivative लिया है, यह है, 16 में 10 square root x है, तो 10 का derivative है, हम पता है, sequence square square root x और square root x का derivative लिया है, 4, cos 5, तो front पे आजाएगी, 4 के साथ multiply है, 20, power में एक minus हो गया, तो कि cos 5 x काम लिख सकते हैं, cos x whole to the power 5, और फिर inside जो cos है, उसका derivative जाएगा, which is minus sign, तो आप multiply का लोगे, इसका derivative एक 4, इसमें again 4 जो 5 के साथ multiply हो जाएगा, पॉर में से एक minus हो जाएगा, और फिर inside जो sin है उसका derivative, cos square, again, to front पे आजाएगा, पॉर में एक minus हो जाएगा, और फिर, यह चीज हमने लिख की भी है, cos 3 square root x whole square, तब यह है inside वाले, इसका derivative, which gives us this, और इसके अंदर फिर एक और function है, तो हम इसके साथ इसके inside वाले का derivative multiply कर देते हैं, ठीक है, तो पहला function इसका derivative आगया, इसका derivative यह, पिर हमने inside वाले का derivative लिए, इसी तरह यह exit is आगया, cos का derivative क्या है, यह चीज, अब again, इसके अंदर क्या है, again, x नहीं है, तब x का function है, तब उसका derivative साथ multiply कर लें, again, इसका हम लिख सकते हैं, 10 x cube whole to the power 4, तो 4 प्रंट पे आजाएगी, पार में से 1 minus हो जाएगा, और फिर inside का चीज है, इसका derivative, again, इसके अंदर value जो है, वो x नहीं है, इसका derivative, megaw derivative secant square, x cube का ड्र kya, और म ने x cube का derivative भी साथ multiply कर लें, similarly, यहां पे भी, this would be, like this, इसका derivative, c kya पिर inside का derivative, which is this one, इसका derivative लियं प्र हिएपोपोफ इसका derivative जियं, ची долж not 10, और फिर, इसका inside का derivative, जो फो फो इसका आप्र जा हो जो जो है, इसमें भी वही चीज, यह hold to the power 3 है, तो वो कर दिया, फिर inside का derivative, this is inside, इसका derivative लिए तो यह, अब उसके अंदर फिर एक function है, यह, तो आप cushion rule से इसका derivative लिए लिए, calculate करें और फिर इसका आपस में simplify कर दें अगें, square root, तो same चीज, 1 over 2 times, और फिर inside का derivative, square root के अंदर फिर फंक्शन ने पहल, तो हमने वही लिएका, 1 over 2 times, और फिर inside का derivative, minus है तो minus front पे आ जाएगा, power में एक minus हो जाएगा, तो minus 4, और फिर inside का derivative, अब inside में इसका derivative 1 आ गया, इसका derivative अगें इसके अंदर सिर्फ x नहीं है, को secant आ जाएगा, को secant caught, और फिर inside में कौन सी चीज़े ही है, उसका derivative multiply कर देते हैं, अगें, power front पे आ गया, power में साइग माइनस हो गया, inside का derivative, इसका exit आ गया, इसका derivative secant and tan, और फिर inside आरे का derivative साथ multiply हो जाएगा,